वो अमोल पालेकर की फिल्म है ना गोलमाल, और उसमें गाना है गोलमाल है भाई सब गोलमाल है। जी हां, आज बोल के लब आजाद हैं तेरे में हम चर्चा करने जा रहे हैं दो मुद्दे की, जिसे सुनने के बाद आप भी गाएंगे कि गोलमाल है भाई सब गोलमाल है।
ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आजाद हैं तेरे।
वो दो खबरें कौन सी हैं? BBC ने सूचना के अधिकार के अंतर्गत प्रधानमंत्री कार्यालय से एक जानकारी मांगी, और वो जानकारी क्या थी आपको याद है? लोकसभा चुनावों के दौरान प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कन्याकुमारी में 45 घंटे तक ध्यान किया था। BBC ने सिर्फ यह सवाल पूछा कि उस 45 घंटे प्रधानमंत्री क्या कर रहे थे। तो आप जानते हैं प्रधानमंत्री कार्यालय ने क्या कहा? प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा कि प्रधानमंत्री कभी छुट्टी पर नहीं होते हैं, प्रधानमंत्री तब भी काम कर रहे थे। अरे आप बताइए साहब, कोई व्यक्ति ध्यान कर रहा हो 45 घंटे, वो काम कैसे करेगा? या फिर आपने ध्यान को ही काम बता दिया? प्रधानमंत्री कार्यालय क्या इस तरह से प्रधानमंत्री के 45 घंटे के ध्यान को देखता है? उसकी हम चर्चा करेंगे। दूसरा बड़ा मुद्दा, धर्मनगरी Ayodhya और रामपथ से 50 लाख के जो लाइट्स हैं उसकी चोरी हो गई। सही सुना आपने, 50 लाख के लाइट्स की चोरी हो गई है। याद कीजिए, कुछ दिनों पहले इसी मंच पर मैंने खबर की थी कि किस तरह से Ayodhya की जमीन की बंदर बांट की जा रही है धन्ना सेठों को और भारतीय जनता पार्टी के करीबी नौकरशाहों और नेताओं को। मगर सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे BBC द्वारा सूचना के अधिकार के अंतर्गत यानी आरटीआई के अंतर्गत जुटाई गई जानकारी। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों कि BBC ने क्या सवाल पूछा है और उनका जवाब क्या आया आपकी स्क्रीन पर। BBC ने सूचना अधिकार के अंतर्गत प्रधानमंत्री कार्यालय से जानना चाहा कि कन्याकुमारी में प्रधानमंत्री मोदी ने जो 45 घंटे बिताए उन्हें सरकारी रिकॉर्ड में कैसे दर्ज किया गया है। आवेदन के जवाब में प्रधानमंत्री कार्यालय ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी ने कोई छुट्टी नहीं ली है। जवाब में यह भी बताया गया कि प्रधानमंत्री हर वक्त ड्यूटी पर रहते हैं। उनके कार्यालय ने BBC को बताया कि मई 2014 में जब से प्रधानमंत्री मोदी ने कार्यभार संभाला है तब से उन्होंने एक दिन की भी छुट्टी नहीं ली है। दोस्तों, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। आप में और हम में से कई लोग अपने दफ्तर से छुट्टी लेकर, याद कीजिएगा, विपस्सना के लिए जाते हैं या फिर कुछ दिनों के लिए मेडिटेशन के लिए जाते हैं। कभी-कभी होता है ना कि मन बहुत ज्यादा अशांत होता है तो हम लोग चले जाते हैं विपस्सना या ध्यान करने, या किसी शिविर पे चले जाते हैं, या हम जिस भी गुरु को मानते हैं उनके पास चले जाते हैं 10-12 दिनों के लिए, और उस 10-12 दिनों के लिए हम ध्यान लगाते हैं, अच्छे काम करते हैं, धार्मिक काम करते हैं। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आपका दफ्तर उसे काम के तौर पर देखता है या उसे छुट्टी मानता है? तो फिर प्रधानमंत्री Narendra Modi जो 45 घंटे ध्यान पर थे, उसे उनका कार्यालय काम क्यों बता रहा है? सबसे बड़ी बात, मुद्दा यह नहीं है कि प्रधानमंत्री का कार्यालय से काम बता रहा है। 45 घंटे के प्रधानमंत्री Narendra Modi के ध्यान को उन्होंने काम बता दिया। मुद्दा यहां पर यह है कि याद कीजिए दोस्तों, प्रधानमंत्री Narendra Modi कई बार उन मंचों पर जहां पर देश की जनता एक प्रधानमंत्री को सुनना चाहती है, वहां पर खड़े होकर वो भाजपा के नेता की तरह बोलते हैं और विपक्ष को आड़े हाथों लेते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, अगर प्रधानमंत्री Narendra Modi उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन कर रहे हैं, तो फिर उस मंच पे खड़े होके, क्योंकि आप उद्घाटन कर रहे हैं प्रधानमंत्री के तौर पर, तो उस मंच पर खड़े होकर आप अखिलेश यादव के बारे में ताना क्यों मार रहे हैं? आप अखिलेश यादव की आलोचना या राहुल गांधी की आलोचना क्यों कर रहे हैं? क्योंकि प्रधानमंत्री का पद होता है निष्पक्ष, राजनीति से ऊपर। मैं मानता हूं कि आप भाजपा के नेता हैं। हो क्या रहा है दोस्तों, प्रधानमंत्री या यह कहा जाए उनका कार्यालय भूले जा रहा है कि प्रधानमंत्री का पद और भाजपा के नेता का पद, इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। यही हमें लोकसभा और राज्यसभा में भी दिखाई देता है, जब लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और राज्यसभा के सभापति माननीय जगदीप धनखड़ पर राजनीतिक पक्षपात का आरोप लगता है। यह कहा जाता है कि ये लोग अपने पद की गरिमा को भूल गए हैं और सिर्फ विपक्ष को डांटते रहते हैं, सिर्फ विपक्ष पर कार्रवाई करते हैं, मगर भाजपा पर कोई कार्रवाई नहीं करते। यही तेवर हमें प्रधानमंत्री के हाव-भाव में दिखाई देते हैं। यानी कि प्रधानमंत्री कहने को प्रधानमंत्री हैं, मगर उनके 45 घंटे के ध्यान को काम बता दिया गया है। और मैं आपको बता दूं, सिर्फ मैं ही नहीं हूं जो इसकी आलोचना कर रहा हूं। मैं आपको तीन लोगों से मिलवाना चाहता हूं। संजय बारू, संजय बारू वो शख्स हैं जिन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ काम किया था और उन पर एक किताब लिखी थी, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जिस पर फिल्म भी बनी थी और कांग्रेस की अच्छी खासी आलोचना हुई थी। नीरजा चौधरी पत्रकार, जिन्होंने हाल ही में प्रधानमंत्री पर एक किताब लिखी है, और सुधीन्द्र कुलकर्णी जो कि पूर्व गृह मंत्री लालकृष्ण आडवाणी और स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के साथ काम कर चुके हैं। इन तीनों ने इस मुद्दे पर क्या कहा है आपके स्क्रीन पर। सबसे पहले सुनिए क्या कह रहे हैं संजय बारू। संजय बारू ने BBC से बात करते हुए कहा, यह कहना हास्यास्पद है कि प्रधानमंत्री मोदी ने कन्याकुमारी में जो ध्यान किया वो उनकी औपचारिक ड्यूटी का हिस्सा है। क्या लोग जब ध्यान करते हैं वो इसे अपनी ऑफिशियल काम या ड्यूटी के तौर पर करते हैं? क्या कोई संगठन अपने कर्मचारी के ध्यान करने को ड्यूटी मानेगा? एक और बात, जब प्रधानमंत्री उपलब्ध नहीं रहते तो उनकी जिम्मेदारी है कि किसी दूसरे मंत्री को जिम्मेदारी दें जो सरकार के कामों को चलाता रहे।
इससे पहले कि मैं आपको बतलाऊं कि नीरजा चौधरी ने क्या कहा, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, जब पुलवामा का हमला हुआ था जिसमें हमारे 41 जवान शहीद हुए थे, आपको याद है उस वक्त प्रधानमंत्री Narendra Modi उत्तराखंड में थे, चुनावी कैंपेनिंग कर रहे थे। उस चुनावी कैंपेनिंग में रुकावट नहीं आए, मगर बात वहाँ नहीं रुकी। बेयर ग्रिल्स के साथ बाकायदा प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक कार्यक्रम किया था। यह कार्यक्रम तब रिकॉर्ड किया जा रहा था जब पुलवामा में हमारे जवान शहीद हुए थे। सीधा सवाल, जब प्रधानमंत्री ये काम कर रहे थे तो क्या इसे प्रधानमंत्री के कर्तव्यों के तहत काम माना जाए? और अगर आप इसे प्रधानमंत्री के कर्तव्यों के तहत काम मान रहे हैं तो प्रधानमंत्री ने पुलवामा को लेकर बात क्यों नहीं की? उसको लेकर जानकारी क्यों नहीं जुटाई? प्रधानमंत्री अपनी चुनावी सभा क्यों करते रहे? पुलवामा को लेकर जानकारियाँ क्यों नहीं जुटाई गईं? याद कीजिएगा, पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने क्या कहा था? उन्हें बाकायदा प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से कॉल आया था कि आप इस मुद्दे पर खामोश रहें, कुछ ना बोलें। उनको यह नसीहत दी गई थी। तो जब प्रधानमंत्री बेयर ग्रिल्स के साथ शोज करते हैं तो क्या वो अपनी ज़िम्मेदारी से बचते हैं? सबसे बड़ा सवाल, अगर प्रधानमंत्री 45 घंटों तक ध्यान में बैठे हैं तो क्या उसे काम माना जाएगा? और अगर इसे काम माना जाएगा तो आप में से जो लोग अपनी दफ्तर से छुट्टी लेके विपसना करने जाते हैं या ध्यान लगाते हैं, कहीं पर जाके मेडिटेशन करते हैं, क्या आपके दफ्तर को इसे काम के तहत नहीं मानना चाहिए? क्या आपको उस सात दिनों के लिए सैलरी मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? तो 45 घंटे तक जब प्रधानमंत्री काम कर रहे थे तो उनकी सैलरी कटी या नहीं कटी? यह सवाल है भाई, और यह सवाल पूछा जाएगा। तो जैसे मैंने कहा, गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। और इसी गोलमाल के तहत एक और खबर, यह खबर यह कहती है कि Ayodhya में करीब 3800 लाइटों की चोरी हो गई, जिसकी कीमत 50 लाख रुपए है। दिलचस्प बात यह है दोस्तों, यह मामला आता है मई में। मई में कंपनी को पता चलता है कि उसकी 50 लाख की लाइटें चोरी हो गई हैं, मगर एफआईआर कब दर्ज होता है? अगस्त में। यानी मई, जून, जुलाई, अगस्त, चौथे महीने में जाकर 50 लाख की लाइट जो चोरी होती है उसको लेकर एफआईआर दर्ज होता है। मैं समझना चाहता हूँ क्यों, क्या गोलमाल चल रहा है? क्या कंपनी को इस बात की परवाह नहीं कि उसकी 50 लाख की लाइटें चोरी हो गई हैं? और आप केस कब दायर करते हैं? चौथे महीने में। Ayodhya में हो क्या रहा है दोस्तों?
Ayodhya के महंत यह शिकायत करते हैं कि जहाँ रामलला बैठे हुए हैं, ऊपर से छत टपक रही है। Ayodhya में जैसे ही राम मंदिर को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता है, उसके बाद आपको याद है किस तरह से जमीनों की खरीद फरोख्त हुई थी। अडानी ग्रुप, लोढ़ा ग्रुप, बृजभूषण शरण सिंह के बेटे, अरुणाचल प्रदेश के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के दो बेटे, भारतीय जनता पार्टी सरकार में काम कर रहे नौकरशाहों के रिश्तेदार, इन तमाम लोगों ने Ayodhya में जमीन खरीदी थी। Ayodhya को लेकर जमीन घोटाला भी सामने उभर कर आया, जिस मामले को दफन कर दिया गया। कटघरे में Ayodhya मंदिर से जुड़े लोग थे, कोई उसकी बात नहीं करना चाहता, क्योंकि कोई भी वो सवाल उठाएगा तो उसे धर्म विरोधी कहा जाएगा, उसे एंटी हिंदू कहा जाएगा। अब बताइए, जो 50 लाख के लाइट की चोरी हो गई है, इसके बारे में सवाल कौन करेगा? चौथे महीने बाद एफआईआर क्यों दर्ज की जा रही है? कुछ आशंकाएँ आपके जहन में है दोस्तों, क्या ये जो चोरी हुई है या किसी ने करवाई है? यह सवाल पूछा जाएगा, क्योंकि अगर आप एफआईआर चौथे महीने में दर्ज करेंगे, इसका मतलब कुछ सोच विचार हो रहा था, आपने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। आप कब कर रहे हैं? 9 अगस्त को। जी हां, मई में चोरी हुई, 9 अगस्त में किया जा रहा है। और फिर आप धर्म के नाम पर वोट मांगते हो, शर्म आती है आपको? राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी, वो मंच सिर्फ राजनीतिक बन गया था। इसी वजह से सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे ने वहाँ जाने से इंकार कर दिया था, क्योंकि वो जानते थे कि उस आयोजन का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra Modi के महिमा मंडन के लिए किया जाएगा। और हुआ भी भाई, प्रधानमंत्री का महिमा मंडन हुआ, मगर Ayodhya और फैजाबाद की जनता मूर्ख नहीं है। उसने लोकसभा के चुनावों में भाजपा को करारा सबक सिखाया। Ayodhya फैजाबाद में BJP हार गई। यह अपने आप में बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि वहाँ की जनता जानती है आपको गोदी मीडिया झूठ लगातार बताता रहता है, जहर उगलते रहता है राम के नाम पर भी, मगर वहाँ की जनता भुगत रही है ना। सात साल से वहाँ के जमीन के सर्कल रेट में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। Ayodhya में रहते हुए वहाँ की आम जनता को कोई फायदा नहीं है, मगर धन्ना सेठों को, यानी कि अडानी ग्रुप, लोढ़ा ग्रुप, बृजभूषण शरण सिंह, अरुणाचल प्रदेश के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर के बच्चों, नौकरशाहों, इन तमाम लोगों को फायदा हो रहा है, आपको नहीं हो रहा है। लाइटें चोरी हुई जा रही हैं, और वो भी लाइटें कितनी की? 50 लाख। 50 लाख की लाइटें चोरी हो जाती हैं, कोई जवाबदेही नहीं है। चौथे महीने में एफआईआर दर्ज हो रहा है, ये हो क्या रहा है? देश के सामने आप ध्यान करते हैं और आपका कार्यालय उसे काम बताता है। अच्छा है, आप नसीहत दे रहे हैं, मेरे ख्याल से कल से दफ्तरों में लोगों को जाके ध्यान लगाना चाहिए, क्योंकि देखिए दफ्तरों में काम करके हम सबको तनाव होता है, टेंशन होता है।
तो क्यों ना हम अपने दफ्तरों में जाकर दो दो तीन तीन घंटे ध्यान लगाएं, हमारी कंपनियां हमें पैसा देंगी। मगर क्या आप ऐसा कर पाएंगे? आप करके देखिए, आपको धक्के मार के दफ्तर से बाहर कर दिया जाएगा कि जाइए सड़क पर बैठ के ध्यान कीजिए। मगर प्रधानमंत्री पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। और प्रधानमंत्री कार्यालय BBC को दिए गए इस जवाब में, आरटीआई के जवाब में यह कहता है कि प्रधानमंत्री छुट्टी पर कभी नहीं होते हैं, उस ध्यान के समय भी उनकी ड्यूटी जारी थी। फंस गए हैं आप। अगर ध्यान को ड्यूटी बता रहे हैं तो माफ कीजिएगा, वो ड्यूटी नहीं है। और अगर आप ध्यान को ड्यूटी बता रहे हैं तो तमाम लोग जो सरकारी दफ्तरों में काम करते हैं वो भी रोज एक एक दो दो घंटे ध्यान करें, 48 घंटे ध्यान करें। क्या उनको ऐसी आजादी है जो आप आजादी देश के प्रधानमंत्री को देते हैं, जो खुद को प्रधान सेवक बताते हैं? मेरी इन बातों पर गौर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि सवाल तो पूछे जाएंगे, जवाब मांगा जाएगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।